हेलो वेलकम दोस्तों कैसे हैं आप लोग आप सब अच्छे होंगे मैं अधित्य हाजिर हूँ आप सब के सामने एक और इंट्रस्टिंग वीडियो लेकर जिसमें मैं आज बात करने वाला हूँ हीरो की तरब से निवली लॉंच दो सूपर स्प्लेंडर दो की एक स्टेक वेरेंट में निवली लॉंच हो चुकी है अगर आप 125cc सेग्मेंट में किसी एक ऐसी बाइक की तलाश कर रहा है जिसमें आपको काफी अच्छे एडवांस फीचर मिल जा जैसे की ब्लूतुत वजरा फीचर मिल जाए और फ्युच्रिस्टिक बाइक यानि की का सपोर्ट जिसमें मिल जाए अगर आप ऐसी गाड़ी की तलाश कर रहे हैं तो यह आपके लिए वीडियो काफी अदा अच्छा होने वाला तो इस वीडियो को बिना स्क्रिप्र देखिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दिजएगा अगर आप चैनल पर नै हों वीडि का सब कर दो आप बुisches वीडिय coff टों वाला आप आपे हैं वीडियो का सब भाए गर अवीडियो का सब बश्नियो कर दो 2 X 3 सबसे पहले मैं अगर शुरुआ करूं इसके फ्रेंड प्रोफाइल से तो इसमें आपको कुछ इसकी साइड पुरी प्रोफाइल मिल जाएगी मैं अगर दिखाऊं पूरी आपको पहले से पूरी आपको पहले से पूरी आपको चेहन मिल जाएगी जिसमें आपको नए तरीके के Super Splendor के S-Tag के यहां पर आपको 3D में इसके इस टीक्रिंग इंग लागी टैंक के ऊपर में टैंक का डिजाइन आप इसका देख सकते कि स्टरीके के साइड में आपको यहां पर के में अबर Gefühl की बाथ प्रेंट के साइट अप इसके अफरद की बाथ करता हूं इसके एडस टेप फेंप इसमें आपको एक डेट टाइम डानिंग के लिए डी आल दी गई है यहां पर देख सकते हैं शर्प की और यहां पर आपको प्रोम का टीट्मेंट फुरा इस साइड को उपर में मिल लाएगा उसी के साथ में इसका आपको है अपको एड के डिजाइन देखेंगे तो आप पह आपको मिल जाएगा और इसमें आपको मिलने वाली फ्रेंट में एक सो तीस मिलिमीटर की ड्रम ब्रेक और इसकी में अगर प्रोफाइल की बाग करता हूं तो असी सो अठारा एटी हंड़ेटी प्रोफाइल मिलेगी आप देख सकते हैं अठरा इंचेस के यहां पर आपको सकी कि मैं जाएंगे मुझे काफी आच्छा लगा क्या क्योंकि इसके उपर में और अच्छा लगने वाला है इस साइट में आपको डूल टोन में श्री क्रिक्ट जाएगा और यहां पर आपको पूरा साइट से प्रोफाइल मिल लियागी इसके फ्रेंशन की बाग कर बाग इसकी क्वालिटी भी काफी अच्छी होने वाली क्योंकि इसमें हलकी से प्रोडेक्शन टाइप में दी गई है इसके सस्पेंशन की उपर में जिससे गंदगी वगेरा जादा इसमें ना जाए इससे काफी अच्छी इसकी लाइब भी बढ़ जाती है साइड से मैंने आपको इसकी साइड यहुषी इसका ऊपर में अब इसके टैंक की ऊपर में आपको सूपर इसकी में देख साथ में उपर में देखेंगे तो नए वाले ग्राफिक्स आपको इसमें मिलने वाले द électने में इसके ब्लैक और यहाँ पर हिप llevी पर में और साइड में आपको आईटर स्च $ इसमें आपको मिल जाएंगे 5 step adjustable hydraulic shock absorber जो की काफी इच्छा perform करेंगे back में के मामले में भी जो की काफी इच्छा भी perform कर जाएंगे उसी के साथ में back के tail light की बात करें तो design के कुछ वही है आपको बिल्कुल same सा मिलने वाला है बस यहां एक को रिप्रेजेंट किया गया हीरो के तौर पर इसमें आपको रिफ्लक्टर बिग बैक में मिल लाएगा बैक कि दर बात करूं मैं तो बैक में भी आपको 130 mm की drum breaker option मिल लाएगा उस इकसाद में 5 step adjustable telescopic hydraulic shock absorber में आपको मिल जाएंगे देखने में बैक इसके आप देख सकते हैं पूरी लूक कैसी है उस इकसाद में इसके आपको turn indicator में अगर दिखाऊ हूं तो आपको ball wide turn indicator मिलेंगे जो कि flexible होने वाले हैं और यहां पर आपको इसकी grab rail देख सकते हैं जो कि कुछ जिस तक यहीं मिल लाएगी color में देख सकते हैं इसमें अगर बताऊं तो यहां पर आपको crash guard मिलता है और एक आपको single horn मिल लाएगा और 180 mm कि इसमें आपको ground clearance मिल लाएगी जो की काफी अच्छी बात इसके साब से जो की ज्यादा टच होगे रहना करें 180 mm की ground clearance मिल लाई है और 5 gearbox का इसमें आपको constant mess वाला system भी मिलने वाला आप द साथ में इसमें आपको safety wise में side cutting off stand की warning मिलने वाली है side cutting off की safety purpose से काफी अच्छी होने वाली है और इस side में भी आपको footage मिल लाएंगे adjustable rubber covering के साथ में और पूरा close में इसमें आपको chancet cover मिलेगा सबसे बड़ा change इसमें तो आप देख सकते हैं आपर e20 यानि की bs6 phase 2 के लिए गारी अप तयार हो चुकी है जिसमें आपको e20 वाला petrol से भी गारी अप चल जाएगी जो कि e20 वाला fuel आएगा उससे भी चले के लिए ready हो चुकी है सब्सक्राइब के साथ में आप देख सकते हैं सब्सक्राइब की निवाली ग्राफिक्स मैंने आपको बता दिया जैसे की और 180 mm की इसमें आपको ground clearance भी मिल जाएगी सीट हाइट की मैं अगर बात करता हूं 793 mm की सीट हाइट मिल जाएगी इसमें आपको इसकी कुछनिंग की बात करें तो काफी जाएदा सॉप्स्राइब कुछनिंग मिल जाएगी साइट से भी आप दिखाऊं में एकर तो सीट भी जाएदा लंबी होने वाली है सेवन वाली क्रोम के साथ में देख सकते हैं इस साइट से मैं आपको दिखाऊंगों तो इसके एक्जास का डिजाइन किछ ऐसा इसमें आपको मफलक गार्ट भी मिल लाता है जब आप पर्चेस के लिए रैडी करते हैं भी इसमें नहीं लगा हुआ एक आपको इस साइट कि मिल पर पर मिल लाएक और हैंडल की डिजाइन आप देख सकते हैं इकसाद में ब्लैक कलरल से यहां पर आपको इसके लिवर मिल लाएंगे इस साइट में आपको इसलेटर के साथ में आपको पताऊ है क्योंकि वह काफी यदा अच्छा रहता है और सबसें बारें बात करने जा रहा हूं कि इसमें आपको डिश्टल मीटर पूरा मिलने लगा है और मैं अगर करूं पहले इसको तो देख सकते हैं आप इसमें हैलो माई ही लिक के आता है जो की काफी अच्छा लगता है और इसमें आपको मिलने वाला काफी जदा हाई टेखनालोजी के इसमें आपको मीटर देख सकते हैं अपर आपको स्पीचर मिलने वाला है यहां पर आपको साइड श्टेंड कर देख सकते हैं आप इसमें कि बैजिंग भी मिल जाएगी उसी के साद में और ट्रिमीटर सेट कर सकते हैं उसी के साथ में फ्यूल इंगेज का ऑप्शन भी मिल जागा व्यूस करनेटीविटी जैसे फीचर भी मिल जाएंगी इसमें आपको और इंडिकेटर में ग्लोग हो रहा है जब मैं आपको दिखा दूँ तो कुछ इस तरकी का है फ्रेंट से आप इसका डिजाइन देख सकते ह है जैसे कि आप देखेंगे पूरी इसकी यह अपनों मैंने आपको प्रफाइल दिखाई अब बात करते हैं इसके इंजन के बारे में जिस्स की पर्फॉर्मेंस निकल के आती है इसमें आपको मिल लिए आगा 124.7 की का एयर फूर स्टॉक सिंगल स्रेंडर ओसी इंगन जो क आपको 55-60 kmpl तक का और इसका आपको माईलेश पूरा मिल जाएगा साहिड में आपको सिंगल आउर मिल लिए और 180 mm की इसमें आपको ग्राउंड क्रेंस भी काफी अच्छी सी मिल जाएगी क्योंकि आप यह बाइक तरीके से फ्यूरिस्टिक हो चुकि है क्योंकि आप इसमे पहले तो यहाँ पर आपको मिलने वाला यूसबी जिससे यूसबी पोर्ट है जिससे आप अपना फूल फोन वगेरा भी चार्ज कर सकते कभी एमर्जंसी पढ़ने पर इसका में आपको दिखाई दिया जैसे की की डिजाइन भी आप देख सकते हीरो की बैजिंग मिल लाए में पढ़ता कल्यान पूरोड के उपर में यहां से आप कोई भी हीरो की बाइक या स्कूटर दगेरा पर्चेस कर सकते हैं तो कुछ यह थी हीरो सूपर फ्लेंडर एक्स टैक की वीडियो तो आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्स्राइब कर दीजगा वीड पर लाते रहेंगे थैंक्स पर वाचिंग